हेलो दोस्तों, नमस्कार आप सभी को मेरा। जिसका, जिस वीडियो का आप सबको इंतजार था, UKPSC RO/ARO के जितने previous year questions हैं uttarakhand gk से, वो सारे के सारे आज हम डिस्कस करने वाले हैं। So this is very important video, जो जिनका भी पेपर अभी 17 दिसंबर को है उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोज है, वीडियो है ये। एक लास्ट शॉट हो जाएगा हमारी प्रिपरेशन में और आपको ये पता भी चल जाएगा कि uttarakhand gk से किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं। So be ready for this video और प्लीज आप बने रहिएगा। हम इस, इसमें 2007, 2012 एंड 2016 के जितने भी क्वेश्चंस uttarakhand gk से आए हैं वो सारे डिस्कस करने वाले हैं। सो, चलिए शुरू करते हैं अपने पहले क्वेश्चन से जो हमारा आया हुआ है। Major Somnath Sharma, who was honored with Paramvir Chakra posthumously in 1947, belonged to. Major Somnath Sharma जिनको परमवीर चक्र मिला था मरणोपरांत, वो किस, वो किस रेजिमेंट से या फिर किस बटालियन से बिलोंग करते थे? Gorkha rifles, Garhwal rifles, Dogra regiment या Kumaon regiment? And your answer guys is Kumaon regiment से वो बिलोंग करते थे। The Lakhu cave have ancient rock painting is located in Chamoli, Nainital, Haridwar या अल्मोड़ा। ये मैंने आपको जो 150 क्वेश्चंस ऑलरेडी सॉल्व करवा रखे हैं ना, उसमें भी ये क्वेश्चन हमने डिस्कस किया है और मैंने तब आपको बताया था कि कमीशन का बहुत फेवरेट क्वेश्चन है और जिसका एग्जाम्पल आपको मिल गया कि आया हुआ है क्वेश्चन में, अ, एग्जाम में। लाखू केव सिचुएटेड है हमारी अल्मोड़ा डिस्ट्रिक्ट में। The court language of Katyuri was, और गाइस ये क्वेश्चन भी हमने डिस्कस किया हुआ है प्रीवियसली, कुमाऊनी, गढ़वाली, संस्कृत एंड प्राकृत। कत्यूरी की कोर्ट लैंग्वेज, राज्य भाषा क्या थी? And the correct answer is Sanskrit. The pass connecting Darma and Beas valley is, हमने माउंटेन पासेस ऑफ उत्तराखंड पढ़े थे, अगर आपने वो वीडियो अच्छे से देखा होगा, उसे लर्न किया होगा तो then you will surely know this, आपको पक्का पता होगा। दरमा और व्यास वैली को कौन सा दर्रा कनेक्ट करता है? It is Sinla pass. The objective of forming Prajamandal was, ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन मेरे को अभी भी याद है कि हमने प्रीवियसली डिस्कस किया है 150 क्वेश्चंस में। टू, और गाइस आपको पता है जो हमने 150 क्वेश्चंस पढ़े हैं ना, आज वो आप ये previous year questions देख के ये समझ पाएंगे कि 150 क्वेश्चन में से ऑलमोस्ट 80 टू 90% क्वेश्चन हमने ऑलरेडी डिस्कस कर रखे हैं जो प्रीवियसली पूछे गए हैं एग्जाम में। आपको 150 क्वेश्चन की वीडियो बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर वो भी आप देख के चले गए ना तो आपका मेजरली पोर्शन उत्तराखंड का सॉल्व हो जाएगा। प्रजामंडल बनाने का ऑब्जेक्टिव क्या था? अ, ब्रिटिश सरकार से छुट-, छुटकारा पाना, गोरखा रूल से छुटकारा पाना, लोगों को एकत्रित करना ताकि वो समाज सुधार कर सकें, या फिर लोगों को टिहरी रियासत के क्रूरतापूर्वक रूल से आजादी दिलवाना।
इसका करेक्ट आंसर है option number D, to free the people from misrule of Tehri state. Tehri state के क्रूरता पूर्वक रूल से लोगों को आजादी दिलवाना। Khatling glacier is the origin place of, Khatling glacier जो है, जो खतलिंग हिमनद है, जो खतलिंग ग्लेशियर है वो किसका ओरिजिन प्लेस है, मतलब कौन सी नदी वहाँ से निकलती है? खतलिंग ग्लेशियर से निकलती है हमारी भिलांगना रिवर, जहाँ जो कहाँ पे है, टिहरी में है। और भिलांगना और भागीरथी के संगम पे क्या बना हुआ है, टिहरी डैम बना हुआ है। Okay, then which of the following is not a foot hill town? कौन सा, अ, कौन सा इनमें से फुट हिल टाउन नहीं है, यानी कि जो हमारे हिल्स, हिल हैं, जो, अ, पहाड़ हैं, उनके फुट पे नहीं बसा हुआ है, ठीक है। टनकपुर, कोटद्वार, रुद्रपुर या हरिद्वार, मतलब ये सारे के सारे टाउन जो है वो फुट हिल पे बसे हुए हैं, मतलब जहाँ पे एक, जहाँ पे एक पहाड़ खत्म होता है उसी के नीचे एक टाउन है, और इनमें से एक नहीं है। टनकपुर कहाँ पे है? टनकपुर इज अ डिस्ट्रिक्ट जहाँ पे पूर्णागिरी मंदिर है, ये तो फुट हिल टाउन है। Kotdwar is also foot hill town, Haridwar is also foot hill town. Then Rudrapur is not a foot hill town, it is a plain area. The famous Kailash Mansarovar Yatra passes through, जब मैंने आपको पासेस पढ़ाए थे, दर्रे पढ़ाए थे, तो मैंने बोला था कैलाश मानसरोवर यात्रा वाला पास बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कमीशन बहुत बार पूछ चुका है। तो फेमस कैलाश मानसरोवर पास कौन सी, अ, मानसरोवर यात्रा कौन से पास से होती है, कौन से दर्रे से होती है? It is by Lipulekh pass. Which one of the following is not a railway terminus point in Uttarakhand? Uttarakhand में इनमें से कौन सा रेलवे टर्मिनस पॉइंट नहीं है? काठगोदाम, देहरादून, कोटद्वार या लक्सर? गाइस काठगोदाम भी है, देहरादून भी है, कोटद्वार भी है, पर लक्सर नहीं है। In which district does the Nandhaur Doon lie? Nandhaur Doon इनमें से कौन से जिले में है? उधम सिंह नगर, नैनीताल, गढ़वाल या Haridwar? Your correct answer will be Nainital. In the Himalaya, the main central thrust separates the main central thrust किन दो रेंजेस को हिमालय की सेपरेट करता है? Lesser Himalaya, outer Himalaya, Doon valley या Shivaliks, greater Himalaya, trans Himalaya, greater Himalaya, lesser Himalaya. Main central thrust हमारा सेपरेट करता है greater Himalayas and lesser Himalayas को। The historical name of Uttarkashi is, Uttarkashi का पौराणिक नाम क्या है? उत्तरकाशी का पौराणिक नाम है Saumya Kashi. During which period did the colonial conflict start in Uttarakhand? किसके राज्य में जब, जब क्या हो रहा था, जब, अ, सेंट, अ, जब पूरे इंडिया पे किसका राज था, जब उत्तराखंड में कॉलोनियल कॉन्फ्लिक्ट, कॉन्फ्लिक्ट स्टार्ट हुआ था? Mughal period, Gorkha period, Dogra period या British period? Colonial conflict Uttarakhand में स्टार्ट होता है मुगल पीरियड के वक्त।
Which of the following was known as Kubjamrak in ancient time? किसको कुब्जमरक नाम से जाना जाता था पुराने समय में? ऋषिकेश, देवप्रयाग, हरिद्वार या श्रीनगर? कुब्जमरक नाम से जाना जाता था ऋषिकेश को। In which language are the Pandukeshwar copper plates written? Pandukeshwar copper plates किस भाषा में लिखी गई हैं? पाली, प्राकृत, संस्कृत या अरमिक? पांडुकेश्वर कॉपर प्लेट्स लिखी गई हैं हमारी संस्कृत भाषा में। In which of the following dances the song is not sung? इनमें से कौन से नृत्यों में गाना नहीं गाया जाता? चौपा, चौपटी, जौरा, छपेली या छोलिया? इनमें से कौन से नृत्यों में गाना नहीं गाया जाता? राइट आंसर is Chholiya नृत्य। The Dhwaj temple of ninth century in Dwarahat is also known as known as Dhwaj temple जो है हमारा जो नाइन्थ सेंचुरी में बना था द्वाराहाट में, क्या मैंने नाइनटीन बोला था इससे पहले? Sorry guys, it is ninth century. जो ध्वज टेम्पल है नाइन्थ सेंचुरी में बना था द्वाराहाट में, वो उसका नाम क्या है, वो उसको और क्या कहते हैं? Mahamrityunjay temple, Katarmal temple, Gujardev temple या Kacheri temple? It is known as Kacheri temple और ये लॉर्ड शिवा और जयंती माता को डेडिकेटेड है। Which of the following tribes worship the deity Bhumsen? Bhumsen की इनमें से पूजा कौन सा जनजाति करती है? थारू, बोक्सा, जड़ या भोटिया? भूमसेन की पूजा इनमें से थारू जनजाति करती है। ब्रास सिटी यानी कि ताम्र शहर किसे कहा गया है? In Uttarakhand is known as Bajpur, Rudrapur, Pithoragarh या अल्मोड़ा? ब्रास सिटी के नाम से जाना जाता है Almora. The president's rule in Uttarakhand was enforced on. President rule Uttarakhand में कब एनफोर्स हुआ? ये क्वेश्चन मैंने जब आपको पढ़ाया था ना तो मैंने बोला था गाइस कि पूरी पूरी डेट याद करनी है आपको, because president rule का क्वेश्चन किसी ना किसी समय जरूर आता है और ये मत देखा गया है प्रेसिडेंट रूल से क्वेश्चन तो हर साल ही आया है। तो प्रेसिडेंट रूल की डेट कितने दिनों के लिए लगा, उस समय कौन मुख्यमंत्री थे, ये सब आपको याद होना चाहिए। प्रेसिडेंट रूल उत्तराखंड में लगता है 27 मार्च 2016 को। From which village does the famous Shri Nanda Devi Rajjat Yatra begin? इनमें से किस गांव से नंदा देवी राजजात यात्रा शुरू होती है? धौंडी, नौनिका, नौटी या कसुआ? नंदा देवी राजजात यात्रा उत्तराखंड की एक बहुत फेमस यात्रा है, बहुत जानी मानी यात्रा है और ये शुरू होती है नौटी गांव से। Which folk dance of Uttarakhand is included in UNESCO's intangible heritage site? इनमें से किस नृत्य को यूनेस्को ने इंटेंजिबल हेरिटेज लिस्ट में अपने इंक्लूड किया है? रमन, छंचरी, छोलिया या झुमेलो?
And the correct answer is Raman. Raman नृत्य को यूनेस्को ने इंटेंजिबल हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया है। According to 2011 census the literacy rate of Uttarakhand is 2011 जनगणना से, जनगणना के अनुसार उत्तराखंड का लिटरेसी रेट कितना था? 65.48 परसेंट, 71.60 परसेंट, 75.18 परसेंट या 78.82 परसेंट। उत्तराखंड का लिटरेसी रेट था 78.82 percent. Which revolt is known as the Bardoli of Kumaon? Kumaon Bardoli of Kumaon किस रिवोल्ट को कहा जाता है? अस्कोट रिवोल्ट, सकलाना रिवोल्ट, तिलाड़ी कांड या salt revolt? Bardoli of Kumaon कहा जाता है, कौन से एरिया को कहा जाता है? सॉल्ट एरिया को। और कौन सा रिवोल्ट शामिल था? Salt revolt. Option number D. Arrange the following rulers of Garhwal in the chronological order they ruled. इनमें ये जो सारे रूलर्स दिए हैं गढ़वाल के, इनको आपने सही ऑर्डर में लगाना है कि पहले किसने रूल किया और बाद में किसने किया। अजयपाल, कनकपाल, फतेहपति शाह या मानशाह। सबसे पहले रूल करने आते हैं हमारे कनकपाल, उसके बाद आते हैं अजयपाल, फिर आते हैं मानशाह एंड फिर आते हैं फतेहपति शाह। तो ऑर्डर बनता है two one four three, option number C, two one four three is the correct answer. By which name Kumaon region was known in the ancient literature? ये शायद मैंने इससे प्रीवियस जो 50 क्वेश्चंस वाला वीडियो बनाया था ना, उसमें मैंने मेंशन किया है कुमाऊं रीजन को किस नाम से जाना जाता था पुराने समय में, केदारखंड, मानसखंड, पुण्य भूमि या देवभूमि। ऐतिहासिक काल में कुमाऊं रीजन को जाना जाता था मानसखंड नाम से, और ये कहाँ मेंशन है इसका ये नाम? स्कंद पुराण में। Next, Kumaoni Holi begins every year with. Kumaoni Holi की हर साल शुरुआत किससे होती है? फाक की होली, श्रीनगर की होली, श्रृंगार की होली, निर्वाण की होली या खड़ी होली? कुमाऊनी होली की शुरुआत हर साल किससे होती है? कुमाऊनी होली की शुरुआत हर साल निर्वाण की होली से होती है, जिसे हम बैठ की होली भी कहते हैं। Who was the first recipient of Paramvir Chakra from Kumaon regiment? अभी हमने सबसे फर्स्ट क्वेश्चन इसी का देखा था, ये उसी का एक बदला हुआ क्वेश्चन है, उस वही क्वेश्चन का एक अलग रूप है कि कौन सबसे पहले वो व्यक्ति हैं जिन्होंने कुमाऊं रेजिमेंट से परमवीर चक्र प्राप्त किया, और वो व्यक्ति हैं मेजर सोमनाथ शर्मा, और इन्हें यह मरणोपरांत मिला। When the Tehri State Prajamandal was formed, Tehri State Prajamandal की स्थापना कब होती है? टिहरी स्टेट प्रजामंडल की स्थापना होती है देहरादून में, और किस लिए होती है? लोगों को टिहरी स्टेट के क्रूरता पूर्वक शासन से आजादी दिलवाने की, दिलवाने के लिए, और ये स्थापित होता है 23 जनवरी 1939 को देहरादून में। Who among the following kings was killed in the Battle of Khurbura in 1804 AD? Battle of Khurbura होती है 1804 में, और इनमें से किस राजा की मृत्यु हो जाती है गढ़वाल के?
इस बैटल में, इस युद्ध में शहीद होते हैं Pradyuman Shah. Option number B. और इसी के बाद गढ़वाल पे गोरखाओं का शासन स्थापित हो जाता है 1804 से। The credit for discovery of valley of flowers goes to, valley of flowers को खोजने का श्रेय किसे जाता है? William Smith, Margaret Legge, Richard Holdsworth या Frank Smythe? Valley of flowers को खोजने का श्रेय जाता है फ्रैंक स्माइथ को। इन्होंने अपनी किताब में वैली ऑफ फ्लावर्स का मेंशन किया था। The real name of Gumani was, Gumani किसका उपनाम है? दामोदर पंत, लोकरत्न पंत, मधुरा दत्त पंत या गुमानी पंत? गुमानी पंत से कंफ्यूज मत होइएगा गाइस, मैं पहले बता रही हूँ ऑप्शन नहीं है सही। गुमानी लोकरत्न पंत का उपनाम है और ये काशीपुर कोर्ट से, काशीपुर वाले एरिया से ये क्या थे, एक पोएट थी, ठीक है, जिन्होंने आ, आ, कौन सी खड़ी भाषा की खड़ी खड़ी भाषा की पोयम लिखना शुरू किया था हमारे कुमाऊं रीजन में। Chipko movement started from, Chipko movement कहाँ से स्टार्ट होता है? जौनपुर, रैणी, जखोली या घुट्टू? चिपको मूवमेंट की शुरुआत चमोली के रैणी गांव से शुरू होती है। Option number B. The largest cultivable area in Uttarakhand is covered by which crop? Uttarakhand का ज्यादातर एरिया किस क्रॉप से कवर है? कौन सी क्रॉप ज्यादा पैदा होती है उत्तराखंड में? कौन सी फसल ज्यादा पैदा होती है उत्तराखंड में? पैडी यानी कि धान, वीट गेहूं, शुगर केन गन्ना, पोटैटो आलू। सबसे ज्यादा पैदा होने वाली जो फसल है उत्तराखंड में वो है वीट यानी कि गेहूं की फसल। उसके बाद आती है पैडी यानी कि धान। Which one of the following novels is not written by Shailesh Matiyani? Shailesh Matiyani ने इनमें से कौन सी पुस्तक नहीं लिखी? कबूतरखाना, कामीने, जयमाला, महाभोज। शैलेश मतियानी ने इसमें से जयमाला नहीं लिखी। The historical fort of Khagmara near Almora was built by, Khagmara का किला अल्मोड़ा के निकट किसके द्वारा बनाया गया था? खगमाड़ा का किला अल्मोड़ा के निकट बनवाया गया था चांद रूलर्स द्वारा। Next question, Devidhura Mela held in the district of, Devidhura Mela कहाँ लगता है? पिथौरागढ़, चंपावत, हरिद्वार या उधम सिंह नगर? देवीधुरा मेला लगता है चंपावत में। In which state Nanda Devi Mahotsav is celebrated? किस राज्य में नंदा देवी महोत्सव सेलिब्रेट होता है? उत्तराखंड, मणिपुर, राजस्थान या Bihar? And correct option is Uttarakhand. Which state university of Uttarakhand has been granted the status of central university? किस यूनिवर्सिटी को उत्तराखंड की सेंट्रल यूनिवर्सिटी का स्टेटस मिला है?
केंद्रीय विश्वविद्यालय का स्टेटस मिला है। Doon university, Kumaon university, Hemvati Nandan Bahuguna Garhwal university या जीबी पंत एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी। इन इन सब में से सेंट्रल यूनिवर्सिटी का स्टेटस मिला है एचएनवी गढ़वाल यूनिवर्सिटी को। Name the only person from Uttarakhand receive the Jnanpith award for literature. इनमें से किसको लिटरेचर में, साहित्य में ज्ञानपीठ अवार्ड से नवाजा गया है? लीलाधर जगूड़ी, ईला चंद्र जोशी, वीरेंद्र डंगवाल या सुमित्रा नंदन पंत? इनमें से सुमित्रा नंदन पंत को ज्ञानपीठ अवार्ड से साहित्य के लिए नवाजा गया है। The total area of Uttarakhand is 60480 square kilometre, 53483 square kilometre, 55483 square kilometre, 65480 square kilometre. The total area of Uttarakhand is 53483 square kilometre. Who was the first chief minister of Uttarakhand? Uttarakhand के पहले चीफ मिनिस्टर कौन थे? ये मैंने बहुत बार क्वेश्चन आपको पढ़ाया है, समझाया है और 150 क्वेश्चन की वीडियोस में हमने सॉल्व भी किया है। पहले चीफ मिनिस्टर उत्तराखंड के थे Nityanand Swami. Which of the following temple is one of the 12 Jyotirlinga? 12 ज्योतिर्लिंग जो हैं पूरे देश के हमारे, उनमें से उत्तराखंड से कौन सा शामिल है? तुंगनाथ, बागनाथ, कल्पेश्वर या केदारनाथ? उनमें से शामिल है रुद्रप्रयाग डिस्ट्रिक्ट का Kedarnath temple. The total number of district in Uttarakhand, wow, so like halwa question. Uttarakhand की टोटल डिस्ट्रिक्ट कितनी है? 12, 16, 13, 14। सबसे पहले जब उत्तराखंड की पढ़ने की शुरुआत करते हैं सबसे पहले हम यही पढ़ते हैं कि उत्तराखंड में 13 डिस्ट्रिक्ट्स हैं, 7 गढ़वाल में और 6 कुमाऊं में। Where is the FRI located? Forest research institute कहाँ स्थापित है? देहरादून, मसूरी, हल्द्वानी या पंतनगर? फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट स्थापित है हमारा देहरादून में। In which district Kedarnath temple located? इनमें से केदारनाथ टेम्पल किस जिला में है? चमोली, रुद्रप्रयाग, उत्तरकाशी या टिहरी? केदारनाथ टेम्पल लोकेटेड है, अभी मैंने बताया, रुद्रप्रयाग डिस्ट्रिक्ट में। Where is the High Court of Uttarakhand is situated? Guys, this is the last question. अभी तक सिर्फ 47 क्वेश्चंस पूछे गए हैं उत्तराखंड जीके से और इन ऑल the 3 years जब भी उत्तराखंड पीसीएस का आरओ एआरओ का एग्जाम हुआ है। Where is the High Court of Uttarakhand is situated? Nainital, Dehradun, Almora, Srinagar, and the correct answer is Nainital. So guys, इस इस ये सारे क्वेश्चंस हमारे आए हैं 2016, 12 एंड 7 के जो भी उत्तराखंड पीसीएस आरओ एआरओ के एग्जाम हुए हैं, इस उसके सारे 47 क्वेश्चंस ये मैंने आपके सामने ला दिए हैं।
और आपको इसे पता चलेगा कि उत्तराखंड पीसीएस में किस तरीके से uttarakhand gk से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अभी भी अगर आपको कुछ लास्ट रिवीजन करना है आप इजीली कर सकते हैं। और मैं आपको लास्ट रिवीजन के लिए बताऊं, मैंने इस, इसी चैनल पे 150 क्वेश्चंस की वीडियो अपलोड की है, जिस, जिससे कि आपको बहुत हेल्प मिलेगी uttarakhand gk में। प्लीज उसे जाके देखिएगा और आपको बहुत ज्यादा पता चलेगा कि इतने, इसमें जो, जितने भी हमने क्वेश्चंस किए हैं काफी सारे उसमें ऑलरेडी डिस्कस्ड है। So guys, this is all from my side. If you like this session, then please, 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 please like, share and subscribe to my channel and please share it more. अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए and please, please, please channel को सपोर्ट कीजिए। Okay guys, see you in the next video. Till then, till do comment and like, share and subscribe my channel. Bye bye. Thank you.